अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to our channel balanced being. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि white eggs और brown eggs में क्या डिफरेंस है। सेकेंडली हम देखेंगे white eggs और brown eggs के एग shell color को और इनसे रिलेटेड डिफरेंट मिसकंसेप्शंस को भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं एग shell color को। जो ब्राउन हैंस होती हैं उनके बारे में जनरली कहा जाता है कि ऐसी हैंस जो कि जिनके फीदर्स ब्राउन और रेड कलर के हों वो उनको वो प्रोड्यूस करती हैं brown eggs को। और सेकेंडली जो white eggs होते हैं उनको ऐसी हैंस प्रोड्यूस करती हैं जिनके फीदर्स, जिनके पर जो हैं वो वाइट कलर के हों। अगर एग shell color की बात की जाए तो एग shell color की वजह से एग की क्वालिटी और इसके कंपोजिशन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब दोनों eggs चाहे वाइट हो या ब्राउन हो, दोनों में उतने ही न्यूट्रिएंट्स होते हैं, दोनों में प्रोटीन्स भी होते हैं, विटामिन्स भी होते हैं। लेकिन अगर एग की क्वालिटी पर डिफरेंस आता है तो उसकी दो उसके मेजर फैक्टर्स हैं। नंबर वन तो ये कि चिकन की डाइट कैसी है और नंबर टू कि उसका इन्वायरमेंट कैसा है। मतलब अगर एक चिकन को वो वाली डाइट दी जा रही है जिसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड की अमाउंट ज़्यादा है तो एग में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड की अमाउंट ज़्यादा होगी। सेकंड हम देखते हैं जो ब्राउन कलर का एग होता है उसका शेल ज़्यादा थिक होता है तो as compare to white egg. तो इसको कंसीडर किया जाता है कि नेचर ने इसको ज़्यादा थिक इसलिए बनाया ताकि इसको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए। अगर अगर इसकी बात की जाए ब्राउन कलर के eggs की तो बहुत से लोगों के दिमाग में एक मिसकंसेप्शन होती है कि जो brown eggs होते हैं वो ज़्यादा हेल्दी होते हैं, ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं as compare to white eggs. अगर हम इसकी बात करते हैं कि इसकी कॉस्ट की बात करते हैं तो brown eggs ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं as compare to white eggs, क्योंकि brown eggs को जो प्रोड्यूस करने वाली हैंस होती हैं वो ज़्यादा बड़ी होती हैं और इनकी फ़ूड की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से brown eggs ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। वेल, आपको चाहिए कि आप अपनी डाइट में रोज़ाना की बेस पे eggs का लाज़मी इस्तेमाल करें। It doesn't matter कि आप वाइट कलर के eggs का यूज़ कर रहे हैं या ब्राउन कलर के eggs का, कोशिश करें कि रोज़ाना की बेस पे अपनी डाइट में eggs का लाज़मी यूज़ करें। I hope you will like the video. Do subscribe our channel. Thank you so much.